गुमारवी में हर साल की भाती मनाया जाने वाला गणेश उत्सव मूर्ती की सापना के साथ शुरू हो गया है। इस गणेश उत्सव का शुभारंब शिवधाम पन्याला के पुजारी बाबा धरम सिंग द्वारा किया गया। मंत्रुचारण वा पूरे विधिविधान के साथ मूर्ती की सापना की गई। इस बार ये उत्सव सोलवे वर्ष में परवेश कर गया। ये उतसव श्री शिद्धी विनायक सेवा समीती द्वारा मनाय जाता है, इस बार उतसव नीजी होटल के प्रांगण में मनाया जा रहा है। समिती के संस्थापक विशाल सोनी ने बताया कि इस बार उत्सव की खास बात या रहेगी कि हर शाम को भजन संध्या होगी जिसमें हर दिन शाम को अलग-अलग सो प्रिसिद गायक शिरकत करेंगे। तक पश्चात विस्सर्जन किया जाएगा। इस मौके पर बाबा धरम सिंग, विशाल सोनी, शिवम सोनी, कविता, दिव्या, भूरा सहित काफी संख्या में लोग मौजूद रहे हैं। और गुमारी वास्यों की सायोग से आज सोलवा गुनिसुसो मनाई जा रहा है। और दूसरी बात यह कि आज इस बार एमफोर होटल में हैं। और सभी को विलकम हैं। अब सभी की सायोग से बन रहा है। और समी को यह मंत्रित करता हूं कि सोलवा गुनिसुसो है। गुमार्मी में एमफोर होटल में साधरा मिंत्रित है। और बढ़ चड़ करके सयोग देना और भप्ती भावों से गनेश की सेवा करनी है। कि आज स्वापना की है हम ने 12 बजे लगवग श्टापना की है। शनिवारे साथ ट्रिकों स्टापना है। और आज रोज शाम को अलग अलग अपना मनुरंजन देगे। और हर नोज मतलब का जागरन होगा। हर रोज मतलब से शोबा यातर होगें। वीडियो से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अभी